आप देखरें मेरा यूटूब चैनल मुकेश ठपा अफिशियल के नाम से आशा करता हूं कि ये विडियो आपको अच्छे लगेगी तो आज का जो टापिक है वो यह है कि आप इंस्टाराम की रिल्स को कैसे डॉनलोड कर सकते हैं विदाउट एनी एप से आपको प्ले स्टो से आप डॉनलोड नहीं करनी है बड़े सरे इंस्टाराम के यूदरस जो हैं वह चाहती हैं कि हम बीना डॉनलोड कि helps हम और इंचिति को सेव करें कि आपको दोस्तों मैं आ चुका हूं सबसे रहे 3.पर क्लिक करना है। copy link पे आप click किजिए then उसके बाद आ जाए ए प्रोम वाले browser पे इन मैंसे कोई भी आप इसको चूज कर सकते हो मैं आपको prefer करूँगा कि insta of insta के नाम से एक insta of insta नाम से एक site है उसको आप open करें जैसे ही दोस्तों ही इसका इंत्रफेश आता है तो आप इसको आप इसका मिलब जो भी आपको डोनल्ड करना हो रिल्ज का शॉवगे रिल्ज का यहां पे पेस्ट कर सकते हैं और यह आपको यहां पे नीचे चोब हो जाएगा तो दोस्तों आप देख पा रहे हैं यह वही यहां पे डॉनलोड होने के लिए रडी हो चुकी है आप यहां पर डॉनलोड कर ले तो अब देख सकते हैं कि यहां से आपको यह डॉनलोड इंग फाइल मिल जाएगी उसी के बाद बाके बाके options के मैं बात करूं तो वह भी आपको डॉनलोड करके तो आपको अगर डीपी इंस्साग्राम के अगर प्रॉफाइल डॉनलोड करने हैं तो simply जो राइट टॉप पे थ्री डॉट्स हैं उनको प्लिक किजिए कापी प्रॉफाइल यूर्ल पे आईए स्फिर से वही पे पेस्ट करना है और वही आपको डीपी मिल जाएगी जैसे कि आप देख पा रहे हैं डीपी वाला option स्लेक्ट हो चुका है और जैसे आप यहां पे लिंक वह पेस्ट करोगे सर्च करके आपको नीचे मिल जाएगी तो आप देख सकते हैं दोस्तों जो हमने कापी लिंक कि कि डोनल हो जाएगी दैन उसी के बाद अगर आपको स्टोरी भी कोई किसी ने कर स्टोरी डाली है यहां अपने उसको फालू नहीं किया है आपको स्टोरी देख रहे हो तो वह आप स्टोरी डोनल कर सकते हो वह कैसे करनी है उसका भी मैं आपको दिखाता हूं कि कैसे करनी है simply जैसे कि आप इस इंसरारम का जो option है इंसरारम में जो profile है यह आप देख रहे हैं कि story डाली हुई है click किजिए three dot पे आईए copy link करके then chrome पे आईए तो आपको story वाला option ऐसे ही select करना है तो आप देख पा रहे हैं story वाला option जो है वो select हो चुका है आपको यहाँ पे link आपको पेस्ट करना है और search करके आपको story select करना है तो दोस्तों download ready है वही आपको story मिल जाएगी जैसे भी किसी ने story डाली हो तो आपको उसे जुरूरी नहीं है कि वो send करने वाला message ही उसको send करना है कि भाई story जो डाली है वो मेरे को send कर आप ऐसे भी कर सकते हैं बेना उसको बताए जैसे कि एक और आप अरील देख पा रहे हो तो मैं आपको एक trick और बता रहा हूं कि आपको दूसरे browser में किसी भी browser में जाने की जरूरत नहीं होगी और अगर आप story डालते हैं तो आपको पता ही होगा वहां पर भी क्लिव करने का option है वो आपको मिल जाता है तो दिखाता हूं वो कैसे होगा तो दोस्तों जैसे कि आप देख रहे हैं मैंने story डाली है तो आप यहां से भी इसको save कर सकते हो जैसे 3.com आपको देख रहा है यहां पर आपको save का option मिल जाता है ऐसे ही आपको save कर लीनी है इसको चोटा बड़ा भी कर सकते हो अपने हिसाब से जैसे आपको चाहिए यह आप पूरी full screen पर मिल जाएगा देन आप इसको save कर सकते हो I hope कि आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो दोस्तों तो subscribe कर दीजिएगा और भी इस वीडियो में लाता रहोगा तो यह जिसना मेरे को पता था मैंने आपको बताने की पुशिश की है I hope कि आपको पसंद आए सो मिलते हैं अगली वीडियो में thank you दोस्तों I hope कि दोस्तों आपको अच्छा लगा होगा आपको समय आ गई होगी कि कैसे stories को डोनर करना है कैसे profile picture डोनर करनी है कैसे IGTV की वीडियो डोनर करनी है अगर आपको आपकी मन में कोई भी विचार है कोई भी ऐसा नहीं पता चलता ह है तो आप कोमेंट बाक्स में आप लिख सकते हो कि यह वाली वीडियो नहीं है अगर आपको वीडियो अच्छे लगी है तो सब्सक्राइब कर दीजिए हमारा मोटिवेशन बढ़ता है सब्सक्राइब से सो थैंक यू है हुआ हुआ हुआ